नमस्ते बच्चों। बच्चों, आज हम कक्षा पांचवी, विषय हिंदी, दूसरी इकाई, पाठ क्रमांक एक, गांव और शहर, इस पाठ का अध्ययन करेंगे। इस चित्रपाठ में गांव और शहर के दो अलग अलग दृश्य दिए गए हैं। इस वीडियो में हम पृष्ठ क्रमांक 26 पर दिए हुए चित्र का अध्ययन करेंगे। बच्चों, चित्र का निरीक्षण करो। यहाँ एक गांव का दृश्य दिखाया गया है। गांव के चित्र में एक प्रगतिशील गांव की झांकी दिखाई गई है। यहाँ गांव काफी हरा भरा दिखाई दे रहा है। पेड़ पौधे, खेत खलिहान यहाँ की सुंदरता को बढ़ावा दे रहे हैं। इस चित्र में गांव के बारे में नारा दिखाई दे रहा है, जैसे गांव शहर की प्रगति, देश की उन्नति। गांव में स्वच्छ सुंदर विद्यालय है। विद्यालय का नाम समता विद्यालय है। विद्यालय का नाम क्या है? समता विद्यालय। चित्र में दो लड़कियां, तीन लड़के विद्यालय जा रहे हैं। दो लड़के और दो लड़कियां विद्यालय के प्रांगण में खेल रहे हैं। विद्यालय के पास शौचालय है। गांव के बाहर एक कूड़ादान है। गांव के घर सीमेंट और ईंट के बने हुए हैं। उनमें आवश्यकता के अनुसार खिड़कियां हैं। मकानों के छत पर रोशनदान है, जिससे दिन में घर में रोशनी आती है। यहाँ बिजली और पानी की भी व्यवस्था है। रास्ते पर लाइट्स लगाए गए हैं। एक आदमी साइकिल पर जा रहा है। एक लड़का गोलाकार रिंग से खेल रहा है। दो बकरियां एक साथ खड़ी है। उससे कुछ दूर ही एक बैल खड़ा है। गांव में एक कुआं भी है। दो महिलाएं घड़ों से पानी लेकर लौट रही है। एक महिला बच्चे को लेकर कुछ दिखाई दे रही है। मकान के पास बैलगाड़ी खड़ी है। एक व्यक्ति ट्रैक्टर द्वारा खेत की जुताई कर रहा है। एक महिला धान साफ कर रही है। उससे कुछ दूरी पर एक महिला चार बर्तनों में कुछ लेकर बैठी है।
घर के पास रस्सी पर कपड़े सूख रहे हैं। चित्र में गांव के स्वच्छता संबंधी नारा लिखा गया है, जैसे स्वच्छ ग्राम, स्वस्थ ग्राम। एक महिला अपने बच्चे के साथ चारपाई पर बैठी है। एक महिला पापड़ सुखा रही है। उसके पास ही मुर्गी और उसके दो बच्चे दाने चुग रहे हैं। एक महिला दो बच्चों के साथ जा रही है। वहाँ पर एक कुत्ता भी खड़ा है। एक आदमी टोकरे में कुछ लेकर जा रहा है। यहाँ के लोग खेती बाड़ी, कुक्कुट पालन, पशुपालन आदि कार्य करते हैं। गांव में बिजली भी आ गई है। इस गांव में सभी मूलभूत सुविधा है। यह गांव धीरे धीरे विकास की ओर बढ़ रहा है। इससे चलते हम इसे आदर्श गांव भी कह सकते हैं। तो बच्चों, इस पाठ में हमने गांव और शहर, इस पाठ में गांव का अध्ययन किया। आपको यह समझ में आया होगा, ऐसी आशा करती हूँ। धन्यवाद।